नमस्कार दोस्तों, welcome to YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्यों ऑल इंडिया बार एग्ज़ाम 17 का रिजल्ट डिक्लेयर होने में देरी हो रही है और अब ये रिज़ल्ट कब तक आ सकता है। इससे पहले अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे यूज़फुल वीडियोज़ अपने यूट्यूब चैनल पर रेगुलर लाता रहता हूँ। अब टॉपिक पर वापस आते हैं। पहले ऑल इंडिया बार एग्ज़ाम 17 के रिजल्ट के लिए एक्सपेक्टेड डेट 21 फरवरी था, यानी कि 21 फरवरी तक रिजल्ट आने की पूरी संभावना थी। बट 21 फरवरी को रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ, तो अब स्टूडेंट के माइंड में ये कन्फ्यूज़न है कि रिज़ल्ट 21 फरवरी तक क्यों डिक्लेयर नहीं हुआ या अब कब तक रिज़ल्ट डिक्लेयर होने की संभावना है। barcouncilofindia की तरफ से ऑल इंडिया बार एग्ज़ाम 17 का पेपर देने वाले स्टूडेंट के अगर पेपर के क्वेश्चन एंड आंसर से रिलेटेड अगर कोई ऑब्जेक्शन है तो स्टूडेंट को ऑब्जेक्शन ऑनलाइन सबमिट करने के लिए 20 फरवरी रात 12 बजे तक का समय दिया गया था। इसी कारण 20 फरवरी तक तो रिजल्ट डिक्लेयर हो नहीं सकता था, लेकिन अब ऑब्जेक्शन ऑनलाइन सबमिट करने की जो समय सीमा थी वो समाप्त हो चुकी है, तो अब रिजल्ट कभी भी आ सकता है, यानी कि 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 10 दिनों के अंतराल में रिजल्ट कभी भी डिक्लेयर हो सकता है। वैसे ऑफिशियली रिजल्ट जिस दिन डिक्लेयर होगा मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट ज़रूर करूंगा।